Hello everyone, welcome back to my channel deep stitching and fashion में आपका स्वागत है। आज हम ब्यूटीफुल सी जैकेट बनाने वाले हैं जो कि blouse के ऊपर पहनी जाने वाली बहुत ही ब्यूटीफुल जैकेट है। इसके लिए जो मैंने ये वाला फैब्रिक लिया है, हमें एक मीटर फैब्रिक में हमें जो है ये जैकेट बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने जो ये फैब्रिक लिया है इसे मैं डबल फोल्ड कर दूँगी। रॉन्ग साइड की तरफ से मैंने इसे जो है डबल फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। उसके बाद हमें जो है फर्स्ट में मैं बैक पार्ट बनाऊंगी की cutting करेंगे, उसके बाद हम फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। तो हमने इसे जो है डबल फोल्ड कर लिया है और इसके बाद हमारे blouse की जो भी लेंथ है, आपके blouse की जो भी लेंथ है उससे हमें वन इंच ऐड करना है। तो मेरी यहाँ blouse की लेंथ लेंथ जो है चौदह इंच है, तो मैंने इसमें वन इंच ऐड कर देना है। उसके बाद चेस्ट जो भी है आपके चेस्ट में का फोर्थ करके उसमें जो है टू इंच ऐड कर लेना है हमें। तो मैं यहाँ पे मार्क कर लूँगी। उसके बाद हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब हमें यहाँ से नेक की मार्किंग करनी है। तो हमारे नेक की चौड़ाई जो है थ्री इंच रखने वाली हूँ मैं, और यहाँ से जो है शोल्डर भी थ्री इंच रखने वाली हूँ। आप शोल्डर का हाफ कर लेना और उसके बाद हमारे नेक की चौड़ाई थ्री इंच रख सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद हमें जो है यहाँ से मैंने आर्म होल जो है सिक्स इंच रखनी है। अब मुझे जो है यहाँ से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उसके बाद हमें जो है आर्म होल का शेप दे देना है। अब हमें यहाँ पे भी दस इंच पे मार्क कर लेना है। चेस्ट का फोर्थ करके उसमें जो है टू इंच ऐड करके यहाँ पे उसके बाद हमें जो है इसे आर्म होल का शेप दे देना है और फिर यहाँ से हमें जो है एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है यहाँ से यहाँ तक इस तरीके से। फिर हमें इसकी जो है cutting कर लेनी है। देखिए मैंने जो है इसकी cutting कर ली है। अब जो है हमें इसमें सिर्फ हाफ इंच का जो है नेक की लेंथ रखनी है, मतलब सिर्फ हाफ इंच की गोलाई देते हुए हमें जो है बैक नेक की cutting कर लेनी है इस तरीके से। हमने बैक पार्ट की cutting कर ली। अब हमें फ्रंट पार्ट की cutting करनी है। फ्रंट पार्ट की cutting के लिए हमने फोल्डर कपड़ा लिया है। इस तरीके से हमें इसे जो है फैब्रिक को फोल्ड कर लेना है। उसके बाद हमें जो है इसकी लेंथ में वन इंच ऐड करना है, तो चौदह है तो पंद्रह इंच पे हमें जो है मार्क कर लेना है। इसके बाद हमें चेस्ट का चौथा भाग करने के बाद यहाँ पे जो है हम टू इंच ऐड करने के बाद मार्क कर लेंगे। जिस तरीके से हमने बैक पार्ट में किया था सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पे भी मार्क कर लेना है। यहाँ से हमने नेक की चौड़ाई जो है थ्री इंच रखनी है और उसके बाद हमारे शोल्डर भी मैं यहाँ पे जो है थ्री इंच ही रखने वाली हूँ और शोल्डर भी यहाँ से हम थ्री इंच पे मार्क कर लेंगे। इसके बाद जो है हमारी आर्म होल है मैं सिक्स इंच रख रही हूँ यहाँ से।
इसके बाद चेस्ट का फोर्थ करके उसमें टू इंच ऐड करके यहाँ पे हमें जो है मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से। उसके बाद हमें जो है दोनों लाइन को मिला देना है और जो हमारी लेंथ वाली लाइनिंग है उसे भी हमें दोनों को जो है यहाँ से यहाँ तक जो है मिला देना है। इतना कंप्लीट करने के बाद हमें जो हमारा टक्स पॉइंट है उससे दो से ढाई इंच नीचे, मेरा यहाँ टेन है टक्स पॉइंट, तो उससे दो से ढाई इंच नीचे मैंने ट्वेल्व एंड हाफ मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव पे मार्किंग की, एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेना है हमें इस तरीके से। जो हमारा टक्स पॉइंट रहेगा नाइन या टेन, उससे दो से तीन इंच नीचे हमें जो है ये मार्क करना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद यहाँ से हमें जो है सिक्स इंच, फाइव या सिक्स इंच रखना है, वो हमारे चेस्ट के हिसाब से रहेगा। मैं यहाँ पे जो है सिक्स इंच रख रही हूँ। अगर आपका थर्टी टू चेस्ट है तो आप फाइव या फोर इंच भी रख सकते हैं इस तरीके से हमें जो है, और अगर ज़्यादा है तो फिर ज़्यादा रखना रहता है। इस तरीके से हमें जो है यहाँ से इसे ऊपर नेक वाली लाइन से हमें जो है मिला देना है। उसके बाद जो हमने ये ट्वेल्व इंच पे लाइन ड्रॉ की थी साढ़े बारह इंच पे, उससे हमें इसमें जो है इस तरीके से गोलाई देते हुए मिला देना है। देखिए इस तरीके से गोलाई देते हुए हमें जो है ये शेप दे देना। अब आप सोचते होंगे कि हम सिक्स इंच वाला पॉइंट कितने ऊपर या नीचे बनाएं, तो आप टक्स पॉइंट जो रहेगा उसके एकदम सामने भी बना सकते हैं या फिर अंदाजे से भी इस तरीके से शेप दे सकते हैं। अब हमें जो है इसकी cutting कर लेनी है। हमने इसकी cutting कर ली है। देखिए इस तरीके से हमें इसकी cutting कर लेना है, ये वाला पार्ट हटा देना है। हम हमें उसके बाद इसे मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से जो है शेप जो है हमारा कट के तैयार हुआ है। इसके बाद हमें क्या है कि इसे सेंटर में से कट कर देना है, क्योंकि फ्रंट साइड जो है इसका ओपन रहने वाला है। हाई हुक्स या हम बटन्स लगाने वाले हैं उसमें। तो इस तरीके से फोल्ड करने के बाद, बराबर रखने के बाद मैं इसे सेंटर में से कट कर दूँगी। सेम इसी तरीके से मैंने जो है अस्तर की भी cutting कर ली है। ब्लैक अस्तर जो है मैंने इसमें यूज़ किया। इस तरीके से हमें अब इसके ऊपर इसे जो है उल्टा रख देना है। पहले हमें अस्तर रखना है, उसके बाद हमारा जो मेन फैब्रिक है उसे अस्तर के ऊपर इस तरीके से हमें उल्टा रख देना है।
इस तरीके से मैंने इसे उल्टा रख दिया। अब जो है हमें यहाँ से इसके नेक में पूरे में जो है सिलाई लगा देनी है यहाँ से, और इसकी आर्म होल में भी हमें जो है सिलाई लगा देनी है। पूरा फ्रंट पार्ट और आर्म होल हमें जो है सिलाई लगा देनी है। उसके बाद इसका नीचे वाला जो पार्ट है हमारे blouse का, उसमें भी नीचे की तरफ भी हमें सिलाई लगा देनी है। साइड वाला पार्ट हमें जो है खुला रखना है। देखिए ये हमारा अस्तर है, उसके ऊपर हमारा मेन फैब्रिक है। अब इसमें हम सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से मैंने इसे जो है सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से मैंने यहाँ तक सिलाई लगाई है, आर्म होल में सिलाई लगाई और नीचे वाले पार्ट में सिलाई लगाई। अब हमें इसमें जो है कट्स लगा लेने हैं। हमारे फ्रंट नेक जो आया है हमारा, उसमें हमें जो है कट लगाने हैं, आर्म होल में कट्स लगाने हैं। नीचे वाला पार्ट तो हमारा स्ट्रेट है एकदम, तो उसमें तो हमें कट्स नहीं लगाने। इस तरीके से कट लगा लेंगे हम इसमें। और जो ये कॉर्नर है हमारे, यहाँ पर भी हम जो है हल्का सा कट्स लगा देंगे ताकि हम जब इसे पलटे तो इसमें जो है फिनिशिंग अच्छे से आए। देखिए अब हमें इस साइड से इसे साइड वाले पार्ट से हमें जो है इसे पलट देना है। हमने इसे पलट के तैयार कर लिया। इस तरीके से सेम इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी हमें पलट देना। अब इससे फिनिशिंग के लिए हम इसमें ऊपर से भी सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरीके से मैंने इसे जो है ऊपर से भी सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। आप चाहें तो इसमें पाइपिंग भी लगा सकते हैं, तो पलटने की कोई ज़रूरत नहीं रखेगी, और नीचे बेल्ट भी लगा सकते हैं। इस तरीके से मैंने दोनों साइड के पार्ट जो है कंप्लीट कर लिया। अब हमें जो है बैक पार्ट तैयार करना है। उसके लिए बैक पार्ट को भी हम सेम इसी तरीके से बनाने वाले हैं। पहले हमने जो है अस्तर रख लेना है। अस्तर के ऊपर हमारा जो मेन फैब्रिक है उसे हमें जो है उल्टा रखना है इस तरीके से। और इसके भी हमें जो है नेक में, आर्म होल में और नीचे वाले पार्ट में सिलाई लगानी है। उसके बाद इसे भी हमें पलट के जो है कट्स लगा के पलट के जो है तैयार कर लेना है और ऊपर से भी फिनिशिंग के लिए हमें जो है सिलाई लगा देनी है। इस तरीके से मैंने बैक पार्ट का नेक और साइड की आर्म होल्स और नीचे वाला पार्ट भी जो है तैयार कर लिया है। इसके बाद हमें जो है इसके शोल्डर जॉइन कर लेने हैं। देखिए हमने जो है बैक पार्ट रखा। बैक पार्ट के ऊपर फ्रंट पार्ट को हमें उल्टा रखना है, रॉन्ग साइड में रखना है। इस तरीके से बैक पार्ट हमने सीधा रखा। उसके बाद हमने जो है इसके ऊपर फ्रंट पार्ट रख लेना है और शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। शोल्डर जॉइंट करने के बाद हमें जो है इसमें साइड से भी जो है सिलाई लगा देनी है। साइड वाले पार्ट में भी हमें सिलाई लगा देनी है। इस तरीके से शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम साइड से भी दोनों तरफ जो है सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हमने जो है हमारी जैकेट को सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। ये इसका जो है रॉन्ग साइड है और ये जो इसका सीधी साइड है।
अब हमें एक इस, दो स्ट्रिप्स कट करनी है। एक की चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा रखनी है, एक की चौड़ाई हमें थोड़ी कम रखनी है, क्योंकि हम जो है इसमें फ्रिल लगाने वाले हैं। एक तरफ से मैंने उसमें जो है पीको करवा लेना है, कर लेना है पीको। तो एक जो स्ट्रिप्स है मैंने थोड़ी चौड़ी रखी है, ढाई से तीन इंच भी रख सकते हैं हम, और उसके बाद वाली जो मैंने एक और स्ट्रिप्स कट की है उसकी चौड़ाई उससे हमें कम रखना है। देखिए इस तरीके से जितनी चौड़ी आपको फ्रिल्स लगानी है उस हिसाब से आप कट कर सकते हैं। और इसकी लेंथ भी हमें अपने हिसाब से ही कट करनी है, कितनी पास पास में लगा रहे हैं या हम दूर फ्रिल लगा रहे हैं उस तरीके से। अब हमें सबसे पहले इन दोनों जो हमने स्ट्रिप्स कट की है इन दोनों को हमें जो है जॉइंट कर लेना है। इस साइड से सिलाई लगा लेंगे ताकि हम जब इसमें फ्रिल लगाएं तो हमारी जो है ये एकदम बराबर रहे, इधर उधर खिसके ना। उससे पहले हमें जो है इसके फ्रंट पार्ट जो है जहाँ से स्टार्ट होती है दोनों में हमें सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमने दोनों को जॉइंट कर लिया है। दो जो स्ट्रिप्स हमने कट की है दोनों में एक तरफ हमें जो है पीको करवा लेना। उसके बाद हमें जो इसमें छोटी छोटी सी प्लेट्स दे देना है। इस तरीके से हमें छोटी छोटी सी प्लेटिंग कर लेनी है। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम इसमें जो है पूरी में प्लेटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमने इसे जो है कंप्लीट कर लिया है। प्लेट्स लगा के हमने पूरे को इसे कंप्लीट कर लिया है, फ्रिल बना लिया। अब हमें इसे जो है यहाँ से स्टार्ट करना है। तो यहाँ से हमें इस तरीके से पूरे शोल्डर तक इसे लगा के बैक साइड का जो हमारा पार्ट है उसमें भी अटैच करते हुए हमें यहाँ से जो है इसे यहाँ तक पूरा अटैच कर देना है। इस तरीके से जो है।
इस तरीके से सेट करने के बाद इसमें हमें यहाँ से पूरे में यहाँ तक सिलाई लगा देनी है और ये वाला स्टार्टिंग वाला पार्ट हमें एकदम इस तरीके से सीधा नहीं रखना है, थोड़ा सा इसे अंदर की तरफ दबा के रखना है। इस तरीके से इस साइड से हमें जो है यहाँ से अंदर की तरफ दबा के इस तरीके से जो है हमें इसे अटैच करना है। तो देखिए मैंने इसे जो है कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर हमें जो है इसमें फ्रंट पार्ट में हाई हुक्स या बटन हम अटैच कर सकते हैं। इस पार्ट में हमें यहाँ पर एक तरफ हाई और एक तरफ हुक्स अटैच कर लेने हैं और इसके बाद मैं इसे यहाँ से जो ये फ्लावर इसमें चिपका दूँगी थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए, तो ये और भी ब्यूटीफुल लगेगी। तो इस तरीके से मैंने इसे जो है कंप्लीट कर लिया। इसके बाद जो है मैं इसमें स्लीव्स नहीं लगाने वाली हूँ। स्लीव्स की जगह मैं हल्की सी ऊपर की तरफ भी जो है फ्रिल्स लगाने वाली हूँ इसमें। तो देखिए इस तरीके से मैं इसमें जो है फ्रिल्स लगा लूँगी शोल्डर पे, आप देख सकते हो। उसके पहले इससे पहले मैं देखिए स्लीवलेस blouse के ऊपर पहनने के बाद ये देखिए इस तरीके से बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। सिंपल blouse के ऊपर ये जैकेट पहनने पे बहुत ही प्यारी लगती है। अगर आप स्लीव लगाना चाहते हो उसमें तो स्लीव्स भी अटैच कर सकते हो, या फिर अंदर वाला जो हमारा blouse है प्लेन ब्लैक कलर का, इसमें भी आप स्लीव्स लगा सकते हो तो भी ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। पर अभी मेरे जो दोनों हैं जैकेट और blouse दोनों ही स्लीवलेस है, बट फिर भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो उस तरीके से हमें जो है इसमें फैब्रिक कट कर लेना है जो एक पत्ती के शेप में रहेगा। ओपन होने के बाद देखिए इसकी चौड़ाई जो सेंटर में दो ढाई इंच है और इसकी लेंथ मैंने जो है टेन इंच रखी है। उसके बाद हमें इसे देखिए इस तरीके से स्लीव्स के शेप में मैंने इसे गोलाई से कट कर लिया है। देखिए इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक ये ढाई से तीन इंच रखी है और ये जो है गोलाई इस तरीके से मैंने दी है स्लीव्स की तरीके से कैसे। उसके बाद हमें इसमें जो है सिलाई लगा लेनी है और बीच में जो है एक कुटका लगा लेना है, क्योंकि हमें पता रहे कि हमारा जो है सेंटर कहाँ से है। उसके बाद जो है हमें मैंने जो सिलाई लगाई थी साइड में उसे मैंने वापस से ओपन कर लिया है और उसके बाद हमें जो है इसे शोल्डर पे से जॉइंट कर देना है। तो इस तरीके से हमें जो है प्लेट्स देते हुए इसे जो है जॉइंट करना है। सबसे पहले हमें जो है सेंटर वाली प्लेट्स देनी है इस तरीके से। उसके बाद हमें इसे गोलाई में उसी तरफ ले जाना है जिस तरफ इसकी cutting की है, तो यहाँ से इसकी चौड़ाई रहेगी और जैसे जैसे ये नीचे जाता जाएगा इसकी चौड़ाई जो कम होती जाएगी। देखिए इस तरीके से हमें जो है इसे कंप्लीट कर लेना है। पहले मैं हाफ जो प्लेट से इस तरफ दे दूँगी शोल्डर के, फिर हाफ प्लेट्स जो है बैक साइड की तरफ दे दूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमें इसे जो है कंप्लीट कर लेना है। देखिए शोल्डर से इधर मैंने लगा के कंप्लीट कर ली है। इस टाइप से हमने जो है इसे लगाई है। इसी साइड हमें जो है प्लेट्स लगानी है, तो हम इसे इस तरफ से भी जो है कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए इस तरीके से मैंने इसे जो है कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी जो हमारी ये जैकेट है। इसके जो blouse पहनेंगे हम इसके ऊपर और ऊपर से जैकेट पहनेंगे तो जो blouse है उसमें अगर स्लीव्स भी रहेगी तो ये जो है शोल्डर पे आएगी तो बहुत ही प्यारी लगेगी। देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल बन के तैयार हुई है हमारी। सेम इसी तरीके से हमने दूसरी साइड भी बना लेना है। पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगेगी। ये जो blouse है देखिए इसके जो blouse पहना है इस जैकेट के ऊपर जो है blouse है वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है पहनने के बाद और बहुत ही प्यारा लुक आता है। लहंगे पे, साड़ी पे, किसी पे भी पहनो ये blouse बहुत ही खूबसूरत लगता है। जैकेट वाला blouse है जो है बहुत ही अच्छा लुक आता है साड़ी का। अभी मैं एंड में दिखाऊंगी कि ये जो blouse है पहनने के बाद कैसा लगता है। तो आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, टिकटॉक पे भी फॉलो कर सकते हो, telegram पे भी फॉलो कर सकते हो, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।